संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, इसे इंग्लिश में आप लोग UN security council भी कहते हैं, शॉर्ट में इसे UNSC भी आप लोग कह देते हैं। और जो आप लोग संयुक्त राष्ट्र देखते हैं ना, united nations देखते हैं ना, इसका एक भाग है। और आप देखेंगे अगर संयुक्त राष्ट्र की स्थापना की बात करें तो 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखिए एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है और यहाँ से आप लोग जाएंगे यूएसए तो यहाँ आप लोगों को न्यूयॉर्क देखने को मिल जाएगा। तो ये यूएन का हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। और मैं आप लोगों से हमेशा कह रहा हूँ कि इस तरह के जो भी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं उनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखिएगा। और आपके एग्जाम में इनसे हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो, वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। और आप देख रहे हैं कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सुधार की भी बात हमेशा उठती रहती है और जो स्थायी सदस्य हैं उसमें भारत को भी शामिल करने की बात होती रहती है। तो अगर हम लोग संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बात करें तो इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। कब हुई थी इसकी स्थापना? 1945 में। इस डेट को याद रखना है। और संयुक्त राष्ट्र चार्टर द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और ये संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंगों में से एक है। पांच अन्य अंगों की बात करें तो इसमें आप देखिए संयुक्त राष्ट्र महासभा आपको देखने को मिलेगी, ट्रस्टीशिप परिषद देखने को मिलेगी, आर्थिक और सामाजिक परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और सचिवालय, ये यूएन के जो छह अंग हैं ना उनमें शामिल हैं। और यह मुख्य तौर पर अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने हेतु उत्तरदायी है। कौन? सुरक्षा परिषद। और सुरक्षा परिषद का मुख्यालय कहां देखने को मिलेगा? न्यूयॉर्क में आपको देखने को मिलेगा। अगर हम लोग इसके सदस्यों की बात करें तो सुरक्षा परिषद में कुल पंद्रह सदस्य होते हैं। कितने? पंद्रह सदस्य होते हैं। पांच तो स्थायी सदस्य होते हैं और दस जो अन्य सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल दो साल के लिए रहता है। किनके लिए? दो साल के लिए रहता है। पांच स्थायी सदस्यों के नाम आपको जरूर याद रखना है, ये कभी नहीं बदलती है ना। तो संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल है, इसमें रूसी संघ शामिल है, फ्रांस शामिल है, चीन शामिल है और यूनाइटेड किंगडम शामिल है। और आप देखेंगे कि भारत ने भी 2021 में आप देखिए आठवीं बार अस्थायी, स्थायी नहीं, अस्थायी सदस्य के रूप में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में प्रवेश किया था और दो वो सा, दो साल के लिए यानी कि 2021-22 के लिए परिषद में रहा था। और प्रतिवर्ष आप देखिए कि महासभा दो वर्ष के कार्यकाल के लिए पांच अस्थायी सदस्यों कुल दस में से का चुनाव करती है और दस अस्थायी सीटों का वितरण क्षेत्रीय आधार पर किया जाता है। और परिषद की अध्यक्षता प्रतिमाह पंद्रह सदस्यों के बीच रोटेट से होती है। और आप देखिए अगर मतदान की शक्ति की बात करें तो परेशानी यहीं खड़ी होती है। सुरक्षा परिषद के प्रत्येक सदस्य का एक मत मूल्य होता है, एक मत होता है और सभी मामलों पर सुरक्षा परिषद के निर्णय स्थायी सदस्यों सहित नौ सदस्यों के सकारात्मक मत द्वारा लिए जाते हैं।
और जिसमें सदस्यों की सहमति अनिवार्य होती है। और पांच स्थायी सदस्यों में से यदि कोई एक भी प्रस्ताव के विपक्ष में वोट देता है तो वह प्रस्ताव पारित नहीं होता है। मान लीजिए इसमें टोटल पंद्रह सदस्य हैं, स्थायी और अस्थायी सदस्यों को मिलाकर। मान लीजिए कोई चौदह सदस्य किसी प्रस्ताव के पक्ष में है और जो स्थायी सदस्य हैं उसमें से मान लीजिए चाइना ही ले लीजिए, चाइना उसके विपक्ष में रहता है, तो वो प्रस्ताव पारित नहीं होगा, प्रस्ताव रिजेक्ट हो जाएगा। यहाँ बहुमत का कोई काम नहीं है, समझ रहे हैं आप लोग? तो ये याद रखिएगा। और इसी को लिए इसकी आलोचना भी होती है, क्योंकि आप देखते होंगे कि आतंकियों को काली सूची में डालने को लेकर हो, ब्लैक लिस्ट करने को लेकर हो, या कोई और मुद्दा उठाने को लेकर हो, किसी देश पर प्रतिबंध लगाने को लेकर हो, तो चाइना हो या अन्य देश, आप देखते हैं अमेरिका, जिनका जहां हित रहता है वो उसमें आप देखते हैं कि हस्तक्षेप कर देते हैं और वो प्रस्ताव पारित नहीं हो पाता है। संयुक्त राष्ट्र का कोई भी सदस्य जो सुरक्षा परिषद का सदस्य नहीं है, बिना वोट के सुरक्षा परिषद के समक्ष लाए गए किसी भी प्रश्न की चर्चा में भाग ले सकता है, यदि सुरक्षा परिषद को लगता है कि उस विशिष्ट मामले के कारण उस सदस्य के हित विशेष रूप से प्रभावित होते हैं। अब बात आती है UNSC यानी कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद और भारत की। तो भारत ने उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा के निर्माण में सक्रिय रूप से भाग लिया और दक्षिण अफ्रीका में नस्लीय भेदभाव के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद की। भारत ने संयुक्त राष्ट्र में पूर्व उपनिवेशों को स्वीकार करने, मध्य पूर्व में प्राणघातक संघर्षों को संबोधित करने और अफ्रीका में शांति बनाए रखने जैसे कई मुद्दों पर निर्णय लेने में अपनी भूमिका भी निभाई। और इसमें संयुक्त राष्ट्र में विशेष रूप से अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के रखरखाव के लिए बड़े पैमाने पर योगदान भी दिया है भारत ने। भारत ने तैंतालीस फोर्टी थ्री शांति अभियानों में भाग लिया है और जिसमें आप देखिए कुल योगदान एक लाख साठ हजार से अधिक सैनिकों, महत्वपूर्ण संख्या में पुलिस कर्मियों का है। भारत की जनसंख्या, क्षेत्रीय आकार, सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी, आर्थिक क्षमता, सभ्यतागत विरासत, सांस्कृतिक विविधता, राजनीतिक व्यवस्था और संयुक्त राष्ट्र की गतिविधियों में अतीत तथा वर्तमान में भारत द्वारा दिए जा रहे योगदानों में ने इसकी UNSC में स्थायी सीट की मांग को पूरी तरह से तर्कसंगत बना दिया है। कई देश हमारे देश में आप देखिए हमारे पक्ष में भी है, लेकिन आप देखते हैं चाइना है वो हमें कहाँ देखना चाहता है। UNSC के साथ जुड़े मुद्दे, तो आप देखिए अभिलेखों अभिलेखों और बैठकों की अनुपस्थिति। संयुक्त राष्ट्र के सामान्य नियम UNSC के विचार विमर्श पर लागू नहीं होते हैं और इसकी बैठकों का कोई रिकॉर्ड नहीं रखा जाता है। इसके अतिरिक्त चर्चा, संशोधन या आपत्ति के लिए बैठक का कोई प्रावधान नहीं है। UNSC में भूमिका, तो UNSC की पांच स्थायी सदस्यों को जो वीटो शक्तियां प्राप्त हैं वह कालानुक्रमिक हैं और UNSC अपने वर्तमान स्वरूप में मानव सुरक्षा और शांति के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय परिवर्तनों व गतिशीलता को समझने में एक बाधा बन गया है। और वीटो शक्ति आप देख रहे हैं कि इन पांच सदस्यों को मिला हुआ है।
पी फाइव के बीच विभाजन, ये आप देखिए संयुक्त राष्ट्र की सदस्यता में एक ध्रुवीकरण की स्थिति देखी जाती है, इसलिए निर्णय या तो नहीं लिए जाते हैं या उन पर ध्यान नहीं दिया जाता है। UNSC के भीतर बार बार विभाजन पी फाइव प्रमुखों के निर्णयों को अवरुद्ध करता है। कोरोना वायरस महामारी के उद्भव के साथ संयुक्त राष्ट्र UNSC और विश्व स्वास्थ्य संगठन राष्ट्रों को महामारी के प्रसार से निपटने में मदद करने में प्रभावी भूमिका निभाने में विफल भी रहे हैं। और आप देखेंगे कि अगर हम लोग डब्ल्यू एच ओ की बात करें ना, विश्व स्वास्थ्य संगठन, तो इसकी स्थापना आप देखिए 7 अप्रैल 1948 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। 7 अप्रैल को आप लोग विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाते हैं। संगठन में आप देखें प्रतिनिधित्व का अभाव, तो विश्व स्तर पर महत्वपूर्ण देश भारत, जर्मनी, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका की N U N F C में अनुपस्थिति चिंता का विषय भी बना हुआ है। और पी फाइव और शेष विश्व के बीच शांति संबंधों में असंतुलन को तत्काल ठीक करने की आवश्यकता है, इसमें सुधार की बात हो रही है। और साथ ही स्थायी और अस्थायी सीटों के विस्तार के माध्यम से सुरक्षा परिषद में सुधार करने की भी आवश्यकता है, ताकि संयुक्त राष्ट्र संघ अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा के रखरखाव हेतु सदा जटिल और आप देखिए उभरती चुनौतियों से बेहतर तरीके से निपट सके। UNSC के अस्थायी सदस्यों में से एक के रूप में भारत UNSC में सुधार के लिए एक व्यापक सेट वाले प्रस्ताव का मसौदा तैयार करके शुरू कर सकता है। और यह अन्य समान विचारधारा वाले देश जैसे भारत, जर्मनी, जापान, ब्राजील से संपर्क कर सकता है। UNSC के सभी सदस्य देशों का समर्थन हासिल करने का प्रयास कर सकता है। अब मान लीजिए कि हमारी जो लोकसभा है या आप देखिए राज्यसभा है, विधानसभा है, विधान परिषद है, अगर आप देखिए यहाँ कह दिया जाता है कि सभी सदस्यों को भाई एकमत होना जरूरी है वरना कोई प्रस्ताव पास नहीं होगा, तो आप देखिए कि आज तक कोई प्रस्ताव पास ही ना होता, क्योंकि आप देखते हैं कि कोई ना कोई उसके विरोध में बना ही रहता है, चाहे वो कितना अच्छा ही प्रस्ताव क्यों ना रहता। तो कम से कम बहुमत की बात तो हो या और देशों को शामिल करने की बात हो, इसमें कुछ तो होना चाहिए। UNSC में स्थायी सदस्यों में सुधार, अस्थायी सदस्यों में और देशों को शामिल करना चाहिए, इन सब की बात होती रहती है। तो इतनी जानकारी आप लोगों को UN Security Council की के बारे में याद रखना है। इससे क्वेश्चंस अगर पूछा जाएगा तो मुझे लगता है कि आप लोग आंसर दे पाएंगे, देने की स्थिति में पहुंच गए होंगे। और भी किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी है तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं, ठीक है।